नमस्कार, आप सुन रहे हैं रेडियो Centralnews. मैं हूं Rajat Kumar और अब खबरें विस्तार से। भारत में कोरोना वायरस संक्रमण के एक दिन में दो दशमलव सत्तावन लाख नए मामले आए हैं। इसी के साथ संक्रमण के रोज आने वाले मामले लगातार छठे दिन तीन लाख से नीचे रहे। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने शनिवार को बताया कि संक्रमण के नए मामलों के साथ ही देश में कोविड 19 के कुल मामले बढ़कर दो करोड़ बासठ लाख उन्नानवे हजार दो सौ नब्बे हो गए हैं। मंत्रालय के जारी आंकड़ों के अनुसार पिछले 24 घंटे में इस महामारी से चार हजार एक सौ चौरानवे और लोगों के जान गंवाने से मृतकों की कुल संख्या दो लाख पचानवे हजार पाँच सौ पच्चीस हो गई है। देश में उपचाराधीन मरीजों की संख्या कम होकर उनतीस लाख तेईस हजार चार सौ रह गई है, जो संक्रमण के कुल मामलों का ग्यारह दशमलव बारह प्रतिशत है। राष्ट्रीय स्तर पर कोविड 19 के स्वस्थ होने वाले मरीजों की दर सतासी दशमलव छिहत्तर प्रतिशत है। आंकड़ों के मुताबिक इस संक्रामक रोग से उबरने वाले लोगों की संख्या बढ़कर दो करोड़ तीस लाख सत्तर हजार तीन सौ पैंसठ हो गई है, जबकि मृत्यु दर एक दशमलव बारह प्रतिशत है। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने कहा है कि केंद्र सरकार से वैक्सीन नहीं मिलने और दी गई वैक्सीन खत्म होने के कारण दिल्ली सरकार को युवाओं का वैक्सीनेशन बंद करना पड़ रहा है। केजरीवाल ने यहां संवाददाताओं से बताया कि वैक्सीन खत्म होने के कारण हमें वैक्सीनेशन सेंटर बंद करने का बेहद दुख है। केंद्र से जैसे ही वैक्सीन मिलेगी सेंटर चालू हो जाएंगे। उन्होंने देश में वैक्सीन की उपलब्धता तुरंत बढ़ाने के लिए केंद्र सरकार को चार सुझाव भी दिए। केंद्र सरकार भारत बायोटेक से फार्मूला लेकर वैक्सीन बनाने वाली दूसरी कंपनियों को दे और तत्काल उन्हें उत्पादन शुरू करने के लिए आदेश दे। विदेशी वैक्सीन का भारत में इस्तेमाल की इजाजत दी जाए और राज्यों की जगह केंद्र सरकार खुद विदेशी कंपनियों से वैक्सीन खरीदे। जिन देशों ने अपनी जनसंख्या से अधिक वैक्सीन जमा कर रखा है, केंद्र सरकार उनसे लेने का अनुरोध करे और विदेशी कंपनियों को भी भारत में वैक्सीन बनाने की अनुमति दी जाए। दिल्ली में तीन महीनों में सभी का वैक्सीनेशन करने के लिए हर महीने 80 लाख वैक्सीन की जरूरत है, लेकिन केंद्र ने दिल्ली का जून का कोटा घटाकर 8 लाख डोज कर दिया है। अगर दिल्ली को हर महीने 8 लाख वैक्सीन मिली तो सभी वयस्क लोगों का वैक्सीनेशन करने में 30 महीने लग जाएंगे। कोविड महामारी के मौत के तांडव के बीच मध्य प्रदेश के तीन इंजीनियरों की एक टीम ने तमाम सरकारी अस्पतालों में वेंटिलेटर को इंस्टॉल करने की एक मुहिम शुरू की और अब ये मुहिम राज्य की सीमा पार कर देश भर में फैल रही है। इंदौर के थ्री इडियट्स दोस्तों ने एक फेसबुक पोस्ट से उपजे आइडिया की सफलता से उत्साहित होकर अपनी गाड़ी, अपना ईंधन, अपनी मेहनत और अपनी काबिलियत से जन सेवा का एक अनूठा अभियान वेंटिलेटर एक्सप्रेस शुरू किया, जिससे जुड़ने के लिए अब देश के दूसरे हिस्सों के लोग भी आतुर हैं। इंजीनियरिंग की पढ़ाई करने वाले पंकज क्षीरसागर, चिराग शाह और शैलेंद्र सिंह की यह टीम वेंटिलेटर एक्सप्रेस इंदौर से चलकर मध्य प्रदेश के विभिन्न सरकारी अस्पतालों में पीएम केयर बीआईएल वेंटिलेटर्स को निःशुल्क इंस्टॉल करने के साथ उनके सामान्य कनेक्टिंग पार्ट्स भी निःशुल्क उपलब्ध करवाती है। यह टीम अब तक 100 से अधिक मशीनों को इंस्टॉल कर चुकी है।
सुप्रसिद्ध कलाकार एवं प्रख्यात कार्टूनिस्ट एवं इलस्ट्रेटर गोपी लुसागनी गोवाल गौड़ का कोरोना वायरस संक्रमण से निधन हो गया। वे उनहत्तर वर्ष के थे। गोपी का शुक्रवार को राज्य के गांधी अस्पताल में उपचार के दौरान निधन हो गया। उनके परिवार में पत्नी, दो बेटा और एक बेटी हैं। गोपी का उन्नीस सौ बावन में महबूब नगर, तेलंगाना में एक कृषि परिवार में जन्म हुआ था। उन्होंने 1975 में हैदराबाद के जेएनटीयू फाइन आर्ट कॉलेज से स्नातक किया था। उन्होंने अपनी कला के चार दशकों से अधिक के अनुभव में सबसे पहले अपने कला करियर के शुरुआत विभिन्न क्षेत्र पत्रिकाओं पत्रिकाओं और विज्ञापन एजेंसियों, प्रिंट मीडिया के लिए चित्र बनाने से की थी। उन्होंने पूर्व मुख्यमंत्री एन टी रामाराव के कार्यकाल में 10 साल तक आंध्र प्रदेश सरकार के लिए सूचना और जनसंपर्क विभाग में एक फ्रीलांस कलाकार के रूप में भी अपनी सेवा दी थी। रेडियो Centralnews की टीम देशवासियों से यही अपील करती है कि लॉकडाउन से ही कोरोना को रोका जा सकता है। आप घर के अंदर रहकर इस घातक वायरस से बच सकते हैं। जान है तो जहान है। आपका ये एक कदम आपकी जान के साथ साथ पूरे देश को कोरोना वायरस के इस तांडव से बचा सकता है। इसलिए घर पर रहें, सुरक्षित रहें। धन्यवाद।